हेलो एवरीवन, आज के इस वीडियो में हम लोग speedy current अफेयर का जून मंथ के करंट अफेयर को डिस्कस करेंगे। इस वीडियो में हम लोग speedy current अफेयर का जून मंथ का एक जून से लेकर 30 जून 2021 तक जितने भी करंट अफेयर के क्वेश्चन दिए गए सारे क्वेश्चंस को वन बाय वन डिस्कस करेंगे। ये करंट अफेयर आपके आने वाले जितने भी एग्जाम है, चाहे वह रेलवे का हो, एसएससी का हो या अदर कोई भी स्टेट पीसीएस या कोई भी एग्जाम हो, सारे एग्जाम्स के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। इस बुक में करंट अफेयर बहुत ही अच्छा date wise one linear form में दिया हुआ है, तो ये वीडियो आप लोगों के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है आने वाले सारे एग्जाम्स के लिए। तो आप ये वीडियो को ज़रूर से देखिएगा और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा। और इससे पहले अगर अभी तक आप लोगों ने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले और साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर ले, ताकि जब भी कोई नया वीडियो इस चैनल में अपलोड हो तो उसका नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल जाए। तो चलिए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। आज हम लोग सबसे पहले एक जून से के करंट अफेयर को स्टार्ट करेंगे। हम लोग एक जून से लेकर तीस जून 2021 तक के सारे करंट अफेयर को डेट वाइज डिस्कस करेंगे। तो चलिए सबसे पहले हम लोग एक जून के करंट अफेयर को डिस्कस करते हैं। इसमें फर्स्ट है एक जून 2021 को कौन सा दिवस मनाया गया? तो एक जून 2021 को विश्व दुग्ध दिवस, कौन सा दिवस? तो विश्व दुग्ध दिवस मनाया गया। नेक्स्ट है एक जून 2021 को टीसीएस ने अपना पहला यूरोपीय नवाचार केंद्र कहाँ खोला है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा एम्स्टर्डम में। कहाँ? तो एम्स्टर्डम नीदरलैंड में खोला है। नेक्स्ट है एक जून 2021 को उर्दू को आसानी से समझने के लिए रेख्ता फाउंडेशन ने किस शब्दकोश की रचना की है? तो एक जून 2021 को उर्दू को आसानी से समझने के लिए रेख्ता फाउंडेशन ने रेख्ता शब्दकोश की रचना की। किसका? तो रेख्ता शब्दकोश की रचना की है। नेक्स्ट एक जून 2021 को भारतीय उद्योग परिसंघ का अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया है? तो एक जून 2021 को भारतीय उद्योग परिसंघ का अध्यक्ष टीवी नरेंद्रन को नियुक्त किया गया। किसे? तो टीवी नरेंद्रन को नियुक्त किया गया है। नेक्स्ट है एक जून 2021 के सूचना अनुसार विश्व स्वास्थ्य संगठन के अनुसार कोरोना वायरस के विभिन्न वेरिएंट को वैज्ञानिक नाम से जाना जाने वाले नाम को अब किस शब्दों के आधार पर रखा जाएगा? तो अब उनको ग्रीक शब्दों के आधार पर, किस आधार पर? तो अब उनको ग्रीक शब्दों के आधार पर रखा जाएगा। नेक्स्ट है एक जून 2021 को राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग के नए अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो एक जून 2021 को राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग के रूप के अध्यक्ष के रूप में जस्टिस अरुण मिश्रा को नियुक्त किया गया। किसको? तो जस्टिस अरुण मिश्रा को नियुक्त किया गया है। नेक्स्ट एक जून 2021 को केंद्रीय प्रत्यक्ष कर बोर्ड के अध्यक्ष का अतिरिक्त कार्यभार किसे दिया गया है? तो एक जून 2021 को केंद्रीय प्रत्यक्ष कर बोर्ड के अध्यक्ष का अतिरिक्त कार्यभार जेबी महापात्र को, किनको? जेबी महापात्र को दिया गया है। किनको? जेबी महापात्र को दिया गया है। नेक्स्ट है दो जून 2021 को डब्ल्यू एच ओ ने भारत में सबसे पहले पाए गए कोरोना वायरस के दो variant B point one point six one seven point one तथा B point one six one seven point two को क्या नाम दिया है? तो उनको क्रमशः कप्पा और डेल्टा का नाम दिया क्या दिया है? तो उनको क्रमशः कप्पा और डेल्टा का नाम दिया है। नेक्स्ट है, 2 जून 2021 के सूचना अनुसार विश्व स्वास्थ्य सभा ने 30 जनवरी को किस दिवस के रूप में मान्यता देने का निर्णय लिया है? तो 2 जून 2021 की सूचना अनुसार विश्व स्वास्थ्य सभा ने 30 जनवरी को विश्व एनटीडी दिवस के रूप में मान्यता देने का निर्णय लिया। कौन सा दिवस? तो विश्व एनटीडी दिवस के रूप में मान्यता देने का निर्णय लिया है। नेक्स्ट है, 2 जून 2021 को किस देश ने रूस के साथ ओपन स्काई संधि में पुनः शामिल होने का फैसला किया है? तो 2 जून 2021 को अमेरिका ने रूस के साथ ओपन स्काई संधि में पुनः शामिल होने का फैसला किया। किसने? तो अमेरिका ने किया है। नेक्स्ट है, 2 जून 2021 की सूचना अनुसार भारतीय संविधान सभा के अंतिम जीवित किस सदस्य का निधन हो गया? तो 2 जून 2021 के सूचना अनुसार भारतीय संविधान सभा के अंतिम जीवित सदस्य टीवीएम कालियानन गोडेर का निधन हो गया। किनका? तो टीवीएम कालियानन गोडेर का निधन हो गया है। नेक्स्ट है, 2 जून 2021 को इकतीसवां एशियन बॉक्सिंग चैंपियनशिप 2021 पदक तालिका में भारत किस स्थान पर रहा है? तो 2 जून 2021 को इकतीसवां एशियन बॉक्सिंग चैंपियनशिप 2021 पदक तालिका में भारत चौथा स्थान पर रहा है। किस कितना स्थान पर? तो भारत चौथे नंबर पर रहा है। और प्रथम स्थान पर कौन रहा है? तो प्रथम स्थान पर कजाकिस्तान रहा है। कौन रहा है? कजाकिस्तान रहा है प्रथम स्थान पर। नेक्स्ट है, 3 जून 2021 को असम राइफल्स के महानिदेशक कौन बने हैं? तो 3 जून 2021 को असम राइफल्स के महानिदेशक लेफ्टिनेंट जनरल प्रदीप चंद्रन नायर, नायर बने। कौन? तो लेफ्टिनेंट जनरल प्रदीप चंद्रन नायर बने हैं। नेक्स्ट है, 3 जून 2021 को बी श्याम को किस देश में भारत का राजदूत नियुक्त किया गया है? तो 3 जून 2021 को बी श्याम को आइसलैंड गणराज्य में भारत का राजदूत नियुक्त किया गया। कहाँ? तो आइसलैंड गणराज्य में। नेक्स्ट है, 3 जून 2021 को माउंट एवरेस्ट फतह करने वाले पहले एशियाई नेत्रहीन कौन बने? तो 3 जून 2021 को माउंट एवरेस्ट फतह करने वाले पहले एशियाई नेत्रहीन चीन के सांग होंग बने। कौन? तो चीन के झांग होंग बने हैं। नेक्स्ट है, 3 जून 2021 के सूचना अनुसार भारत का स्वदेशी तापमान डेटा लॉगर एंटी बैग को किसने विकसित किया है? तो इसको आईआईटी रोपड़ के द्वारा विकसित किया। किसके द्वारा? तो आईआईटी रोपड़ के द्वारा विकसित किया गया। नेक्स्ट है, 3 जून 2021 को भारतीय नौसेना के नए उप प्रमुख कौन बने हैं? तो 3 जून 2021 को भारतीय नौसेना के नए उप प्रमुख वाइस एडमिरल रणवीत सिंह बने। कौन? तो वाइस एडमिरल रवनीत सिंह बने हैं। नेक्स्ट है, 3 जून 2021 को कौन सा दिवस मनाया गया? तो 3 जून 2021 को विश्व साइकिल दिवस मनाया गया। कौन सा दिवस? विश्व साइकिल दिवस। नेक्स्ट है, 4 जून 2021 के सूचना अनुसार CSIR ने पानी को कीटाणु रहित करने के लिए के लिए किस नाम से नई तकनीक की शुरुआत की है? तो 4 जून 2021 की सूचना अनुसार CSIR ने पानी को कीटाणु रहित करने के लिए स्वास्तिक के नाम से नई तकनीक की शुरुआत की। किस नाम से? तो स्वास्तिक के नाम से नई तकनीक की शुरुआत की है। नेक्स्ट है, 4 जून 2021 को इजरायल के राष्ट्रपति कौन बने? तो 4 जून 2021 को इजरायल के नए राष्ट्रपति इसाक गर हरगोज बने। कौन? तो इसाक हरगोज बने हैं। नेक्स्ट है, 4 जून 2021 को जारी आईसीसी महिला टी ट्वेंटी रैंकिंग में कौन शीर्ष स्थान पर रही है? तो 4 जून 2021 को जारी आईसीसी महिला टी ट्वेंटी रैंकिंग में शेफाली वर्मा शीर्ष स्थान पर रही है। कौन? तो शेफाली वर्मा शीर्ष स्थान पर रही है। नेक्स्ट है, 4 जून 2021 को international business book of the year award 2021 से किसे सम्मानित किया गया है? तो 4 जून 2021 को international business book award of the year award 2021 से नितिन राकेश एवं जैरी सिंह को सम्मानित किया। किनको? तो नितिन राकेश एवं जैरी विंड को सम्मानित किया गया है। नेक्स्ट, 4 जून 2021 को व्हाट्सएप ने किसको भारत का शिकायत अधिकारी नियुक्त किया गया है? तो 4 जून 2021 को व्हाट्सएप ने परेश बी लाल को भारत का शिकायत अधिकारी नियुक्त किया गया। किसको? तो परेश बी लाल को नियुक्त किया है। नेक्स्ट है, 4 जून 2021 को आरबीआई ने वित्त वर्ष 2021 से 22 में जीडीपी की विकास दर कितने प्रतिशत रहने का अनुमान लगाया है? तो 4 जून 2021 को आरबीआई ने वित्त वर्ष 2021 से 22 में जीडीपी की विकास दर साढ़े नौ परसेंट रहने का अनुमान है। कितना? तो नौ दशमलव पाँच प्रतिशत रहने का अनुमान लगाया है। नेक्स्ट है नेक्स्ट है 4 जून 2021 को केंद्र सरकार ने टीईटी पास करने करने बाद उसके प्रमाण पत्र की वैधता सात साल से बढ़ाकर कितना कर दिया है? तो 4 जून 2021 को केंद्र सरकार ने टीईटी पास करने के बाद उसके प्रमाण की वैधता सात साल से बढ़ाकर आजीवन कर दिया। कितना? तो आजीवन तक कर दिया है। नेक्स्ट 4 जून 2021 को फोर्ब्स द्वारा जारी सर्वाधिक कमाई करने वाले 100 शीर्ष खिलाड़ियों की सूची में विराट कोहली कौन से स्थान पर है? तो 4 जून 2021 को फोर्ब्स द्वारा जारी सर्वाधिक कमाई करने वाले 100 शीर्ष खिलाड़ियों की सूची में विराट कोहली उनसठवें स्थान पर है। कितने स्थान पर? तो विराट कोहली उनसठवें स्थान पर है। नेक्स्ट 4 जून 2021 को किस देश की सरकार ने ट्विटर पर अनिश्चित काल के लिए पाबंदी लगा दी है? तो 4 जून 2021 को नाइजीरिया की सरकार ने ट्विटर पर अनिश्चित काल के लिए पाबंदी लगा दी। किसने? तो नाइजीरिया की सरकार ने लगा दी है। नेक्स्ट है 4 जून 2021 को तीन ट्रिलियन रुपए की मार्केट कैप हासिल करने वाली तीसरी भारतीय आईटी फर्म कंपनी कौन बन गई है? तो 4 जून 2021 को थ्री ट्रिलियन रुपए की मार्केट कैप हासिल करने वाली तीसरी भारतीय आईटी फर्म कंपनी विप्रो बन गई। कौन? तो विप्रो बन गई है। नेक्स्ट है 4 जून 2021 को इंडस वेस्ट फूड पार्क का उद्घाटन कृषि मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर ने कहाँ किया था? तो चार जून दो हज़ार इक्कीस को इंडेक्स बेस्ड फूड पार्क का उद्घाटन कृषि मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर ने छत्तीसगढ़ में किया था। कहाँ? तो छत्तीसगढ़ में किया था। नेक्स्ट है, चार जून 2021 को Nature T T L photographer of the year 2021 award किसने जीता है? तो चार जून 2021 को Nature T T L photographer of the year 2021 award Thomas Vijayan ने जीता है। कौन? तो थॉमस विजयन ने जीता है और ये कनाडा के थे। कहाँ? तो ये कनाडा के हैं। नेक्स्ट है, पाँच जून 2021 को किस विषय के साथ विश्व पर्यावरण दिवस मनाया गया? तो पाँच जून 2021 को विश्व पर्यावरण दिवस मनाया गया, उसका विषय था बेहतर पर्यावरण के लिए जैव ईंधन को बढ़ावा देना। क्या था? तो उसका विषय था बेहतर पर्यावरण के लिए जैव ईंधन को बढ़ावा देना। नेक्स्ट है, पाँच जून 2021 को राष्ट्रीय बाल अधिकार संरक्षण आयोग ने कोविड नाइन्टीन से प्रभावित बच्चों के लिए किस ऑनलाइन ट्रैकिंग पोर्टल को लॉन्च किया है? तो पाँच जून 2021 को राष्ट्रीय बाल अधिकार संरक्षण आयोग ने कोविड नाइन्टीन से प्रभावित बच्चों के लिए बाल स्वराज नाम की ऑनलाइन ट्रैकिंग पोर्टल को लॉन्च किया। कौन सा? तो बाल स्वराज नाम की ऑनलाइन ट्रैकिंग पोर्टल को लॉन्च किया है। नेक्स्ट है, पाँच जून 2021 को नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल के महापंजीयक किसे नियुक्त किया गया है? तो पाँच जून 2021 को नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल ट्रिब्यूनल के महानिदेशक ए एस जे विद्या प्रकाश को नियुक्त किया है। किनको? तो ए एस जे विद्या प्रकाश को नियुक्त किया गया है। नेक्स्ट है, छः जून 2021 को विश्व बैंक का शैक्षिक सलाहकार किस भारतीय को बनाया गया है? तो छः जून 2021 को विश्व बैंक का शैक्षिक सलाहकार रंजीत सिंह दिसाले को बनाया। किनको? तो रंजीत सिंह दिसाले को बनाया गया और ये महाराष्ट्र से, महाराष्ट्र से कहाँ? और ये तो महाराष्ट्र से है। नेक्स्ट है, छः जून 2021 को राजस्थान सरकार ने आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग के मेधावी विद्यार्थियों के लिए किस योजना की शुरुआत की है? तो 6 जून 2021 को राजस्थान सरकार ने आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग के मेधावी विद्यार्थियों के लिए मुख्यमंत्री अनुप्रति कोचिंग योजना की शुरुआत की। कौन सी योजना? तो मुख्यमंत्री अनुप्रति कोचिंग योजना की शुरुआत की है। नेक्स्ट है, 6 जून 2021 को असम के कोकराझार जिले में स्थित किस पार्क को राज्य का छठा राष्ट्रीय उद्यान घोषित किया गया है? तो 6 जून 2021 को असम के कोकराझार जिले में स्थित रा, रायमोना पार्क को राज्य का छठा राष्ट्रीय उद्यान घोषित किया है। किनको? तो रायमोना पार्क को राज्य का छठा राष्ट्रीय उद्यान घोषित किया गया है। नेक्स्ट है, 6 जून 2021 को एनीमिया मुक्त भारत सूचकांक 2020 से 21 की राष्ट्रीय रैंकिंग में हिमाचल प्रदेश ने कौन सा स्थान हासिल किया है? तो हिमाचल प्रदेश ने तीसरा स्थान कौन? तो हिमाचल प्रदेश ने तीसरा स्थान हासिल किया है और इसमें मध्य प्रदेश राज्य ने पहला स्थान हासिल किया। किसने? तो मध्य प्रदेश ने प्रथम स्थान हासिल किया है। नेक्स्ट है, सात जून 2021 को कौन सा दिवस मनाया गया? तो सात जून 2021 को विश्व खाद्य सुरक्षा दिवस मनाया गया। कौन सा दिवस? तो विश्व खाद्य सुरक्षा दिवस मनाया गया। नेक्स्ट है, सात जून 2021 को फेसबुक ने भारत में शिकायत अधिकारी के रूप में किसे नियुक्त किया है? तो सात जून 2021 को फेसबुक ने भारत में शिकायत अधिकारी के रूप में स्फूर्ति प्रिया को नियुक्त किया। किन को? तो स्फूर्ति प्रिया को नियुक्त किया है। नेक्स्ट है, सात जून 2021 को इसरो ने तीन प्रकार के वेंटिलेटर विकसित किए हैं। इसरो ने इनका नामकरण किस नाम से किया है? तो इसरो ने इनका नामकरण प्राणवायु और स्वस्थ के नाम से किया है। किस नाम से? तो प्राणवायु और स्वस्थ के नाम से नामकरण किया है। नेक्स्ट है, सात जून 2021 को किस राज्य सरकार ने जहां वोट वहां वैक्सीनेशन अभियान की शुरुआत की है? तो सात जून 2021 को दिल्ली सरकार ने जहां वोट वहां वैक्सीनेशन अभियान की शुरुआत की है। किसने? तो दिल्ली सरकार ने की है। नेक्स्ट है, सात जून 2021 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने गुजरात के किस क्षेत्र को भारत का पहला इलेक्ट्रॉनिक व्हीकल ओनली जोन बनाने की घोषणा की है? तो सात जून 2021 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने गुजरात के स्टैचू स्टैचू ऑफ यूनिटी क्षेत्र को भारत का पहला इलेक्ट्रिक व्हीकल ओनली जोन बनाने की घोषणा की है। नेक्स्ट है, सात जून 2021 के सूचना अनुसार नीति आयोग ने किन दो बैंकों के निजीकरण की सिफारिश की है? तो सात जून 2021 के सूचना अनुसार नीति आयोग ने सेंट्रल बैंक एवं इंडियन ओवरसीज बैंक के निजीकरण की सिफारिश की है। कौन सी बैंक? तो पहला है सेंट्रल बैंक और दूसरा है इंडियन ओवरसीज बैंक। नेक्स्ट है, सात जून जून 2021 को भारतीय नौसेना ने स्वदेश में निर्मित किन तीन उन्नत हल्के हेलीकॉप्टर को अपने बेड़े में शामिल किया है? तो सात जून 2021 को भारतीय नौसेना ने स्वदेश में निर्मित ए एल एच एम के तीन को हेलीकॉप्टर को अपने बेड़े में शामिल किया है। नेक्स्ट है, सात जून 2021 के सूचना अनुसार टाइम्स 50 मोस्ट डिजायरेबल वुमेन 2020 के लिस्ट में सबसे ऊपर किसे रखा गया है? तो सात जून 2021 के सूचना अनुसार टाइम्स 50 मोस्ट डिजायरेबल वुमेन 2020 की लिस्ट में सबसे ऊपर रिया चक्रवर्ती को रखा गया। किनको? तो रिया चक्रवर्ती को रखा गया है। नेक्स्ट है, आठ जून 2021 को कौन सा दिवस मनाया गया? तो आठ जून 2021 को विश्व ब्रेन ट्यूमर दिवस तथा विश्व महासागर दिवस मनाया गया। कौन सा दिवस? तो विश्व ब्रेन ट्यूमर दिवस और विश्व महासागर दिवस मनाया गया। नेक्स्ट है, आठ जून जून 2021 को कोरोना में मरीजों तक मुफ्त में सही दवाइयाँ पहुँचाने के लिए सुनील शेट्टी ने किस पहल की शुरुआत की? तो आठ जून 2021 को कोरोना में मरीजों तक मुफ्त में सही दवाइयाँ पहुँचाने के लिए सुनील शेट्टी ने दवा भी दुआ की पहल की शुरुआत की। कौन सी पहल? तो दवा भी दुआ पहल की शुरुआत की है। नेक्स्ट है, आठ जून 2021 को किसे चुनाव आयुक्त नियुक्त किया गया है? तो आठ जून 2021 को अनूप चंद्र पांडे को चुनाव आयुक्त किनको? तो अनूप चंद्र पांडे को नया चुनाव आयुक्त नियुक्त किया गया है। नेक्स्ट है, आठ जून 2021 को इंग्लिश फुटबॉल एसोसिएशन ने एक साल के इतिहास में पहली महिला प्रमुख के रूप में किसे चुना है? तो आठ जून 2021 को इंग्लिश फुटबॉल एसोसिएशन ने एक साल के इतिहास में पहली महिला प्रमुख के रूप में डेबी हेविट को चुना है। किनको? तो डेबी हेविट को चुना है। नेक्स्ट है, आठ जून 2021 को नीति आयोग ने पिरामल फाउंडेशन के सहयोग में 112 जिलों में किस अभियान को शुरू किया है? तो आठ जून 2021 को नीति आयोग ने पिरामल फाउंडेशन के सहयोग से 112 जिलों में सुरक्षित हम सुरक्षित तुम अभियान को शुरू किया है। कौन सा अभियान? तो सुरक्षित हम सुरक्षित तुम अभियान को शुरू किया है। नेक्स्ट है, आठ जून 2021 को पेट्रोलियम और प्राकृतिक गैस नियामक बोर्ड का अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया है? तो आठ जून 2021 को पेट्रोलियम और प्राकृतिक गैस नियामक का बोर्ड संजीव सहाय को नियुक्त किया गया है। किनको? तो संजीव सहाय को नियुक्त किया गया है। नेक्स्ट है, आठ जून 2021 को सड़सठवें राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार 2021 में पर्यावरण संरक्षण पर सर्वश्रेष्ठ फिल्म पुरस्कार राष्ट्रीय फिल्म राष्ट्रीय पुरस्कार किसे मिला है? तो आठ जून 2021 को सड़सठवें राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार 2021 में पर्यावरण संरक्षण पर सर्वश्रेष्ठ फिल्म राष्ट्रीय पुरस्कार अरुणाचल प्रदेश की वाटर बर्लियन को मिला है। किनको? तो अरुणाचल प्रदेश की वाटर ब्यूरियल को मिला है। नेक्स्ट है, नौ जून 2021 को कौन सा दिवस मनाया गया? तो नौ जून 2021 को विश्व प्रत्यायन दिवस मनाया। कौन सा दिवस? तो विश्व प्रत्यायन दिवस मनाया गया। नेक्स्ट है, नौ जून 2021 को इंटरपोल ने लापता व्यक्तियों की पहचान करने के लिए किस नाम से नया वैश्विक डाटाबेस लॉन्च किया है? तो नौ जून 2021 को इंटरपोल ने लापता व्यक्तियों की पहचान करने के लिए आई फैमिलिया के नाम से एक नया वैश्विक डाटाबेस लॉन्च किया है। नेक्स्ट है, 9 जून 2021 को क्रिकेटर वीरेंद्र सहवाग ने देश में क्रिकेट कोचिंग के उद्देश्य से किस नाम से वेबसाइट को लॉन्च किया है? तो 9 जून 2021 को क्रिकेटर वीरेंद्र सहवाग ने देश में क्रिकेट कोचिंग के उद्देश्य से क्रिकुरु नाम की वेबसाइट को लॉन्च किया। कौन सी वेबसाइट? तो क्रिकुरु नाम की वेबसाइट को लॉन्च किया है। नेक्स्ट है, 9 जून 2021 को अल सल्वाडोर ने किस करेंसी को देश की वैध मुद्रा बनाने के बिल को बिल को मंजूरी दी है? तो 9 जून 2021 को अल सल्वाडोर ने क्रिप्टो करेंसी को, किसको? तो क्रिप्टो करेंसी यानी कि बिटकॉइन को देश की वैध मुद्रा बनाने के बिल को मंजूरी दी है। नेक्स्ट है, 9 जून 2021 के सूचना अनुसार देश का पहला अंतर्राष्ट्रीय समुद्री सेवा क्लस्टर कहाँ स्थापित किया जाएगा? तो 9 जून 2021 के सूचना अनुसार देश का पहला अंतर्राष्ट्रीय समुद्री सेवा क्लस्टर गुजरात मेरीटाइम बोर्ड में स्थापित किया जाएगा। कहाँ? तो Gujarat maritime board JBM GIFT City में स्थापित किया जाएगा। नेक्स्ट है, 9 जून 2021 को आम के सातवां असम के सातवां राष्ट्रीय उद्यान किसे घोषित किया गया है? तो 9 जून 2021 को असम का सातवां राष्ट्रीय उद्यान देहिंग पटकाई को घोषित किया है। किनको? तो देहिंग पटकाई को घोषित किया गया है। नेक्स्ट है, 9 जून 2021 के सूचना अनुसार क्रोसेरा की ग्लोबल स्किल रिपोर्ट 2021 में भारत को कौन सा रैंक मिला है? तो इसमें भारत को सड़सठवां रैंक मिला है। कौन सा रैंक? तो भारत को इसमें सड़सठवां रैंक मिला है। नेक्स्ट है, 10 जून 2021 के सूचना अनुसार प्रदूषित हवा को शुद्ध करने के लिए स्मॉग टावर लगाने वाला पहला राज्य कौन बन गया है? तो 10 जून 2021 के सूचना अनुसार प्रदूषित हवा को शुद्ध करने के लिए स्मॉग टावर लगाने वाला पहला राज्य दिल्ली बन गया। कौन? तो दिल्ली बन गया है। नेक्स्ट है, 10 जून 2021 को ट्विटर के साथ गतिरोध के बाद नाइजीरिया सरकार का आधिकारिक हैंडल अब किस प्लेटफॉर्म पर है? तो 10 जून 2021 को ट्विटर के साथ गतिरोध के बाद नाइजीरिया सरकार का आधिकारिक हैंडल अब कू प्लेटफॉर्म पर है। कौन सा प्लेटफॉर्म? तो कू प्लेटफॉर्म पर है। नेक्स्ट है, 10 जून 2021 को जिम्बाब्वे के किस लेखक को पेन प्रिंटर पुरस्कार 2021 दिया गया है? तो 10 जून 2021 को जिम्बाब्वे के लेखक तित्समी डागा रेमबगा को पेन प्रिंटर पुरस्कार 2021 दिया गया। किन को? तो तित्सत्सी डागा रेमबगा को दिया गया है। नेक्स्ट है, 10 जून 2021 को भारत थाईलैंड समन्वित गश्ती अभ्यास का इकतीसवां संस्करण किस सागर में शुरू हुआ? तो 10 जून 2021 को भारत थाईलैंड समन्वित गश्ती अभ्यास का इकतीसवां संस्करण अंडमान सागर में शुरू हुआ। कहाँ? तो अंडमान सागर में शुरू हुआ। नेक्स्ट है 10 जून 2021 को फ्रेंच ओपन का मिश्रित युगल खिताब किसने जीता? तो 10 जून 2021 को फ्रेंच ओपन का मिश्रित युगल खिताब डिया डिजायर क्रॉसिक और जो सेलिसवरी ने जीता। किसने? तो डिजायर क्रॉसिक और जो सेलिसवरी ने जीता। नेक्स्ट है 10 जून 2021 को टोक्यो पैरा ओलंपिक में वाइल्ड कार्ड के जरिए प्रवेश लेने वाले खिलाड़ी कौन बनी है जो प्रवेश मिलते ही भारत की पहली ताइक्वांडो खिलाड़ी बन जाएगी? तो वो है अरुण तंवर। कौन है? अरुण तंवर है। नेक्स्ट है 10 जून 2021 को श्रीलंका जाने वाली भारतीय टीम कप्तान एवं उप कप्तान किसे नियुक्त किया गया है? तो 10 जून 2021 को श्रीलंका जाने वाली भारतीय टीम का कप्तान शिखर धवन को नियुक्त किया गया है और उप कप्तान भुवनेश्वर कुमार को नियुक्त किया। किन को? तो भुवनेश्वर कुमार को। नेक्स्ट है 11 जून 2021 को किस जाने माने न्यूरोलॉजिस्ट का निधन हो गया है? तो 11 जून 2021 को डॉक्टर अशोक पनगड़िया का निधन हो गया। किनका? तो डॉक्टर अशोक पनगड़िया का निधन हो गया है और वे एक जाने माने न्यूरोलॉजिस्ट थे। नेक्स्ट है 11 जून 2021 को जाने माने किस अर्थशास्त्री और पर्यावरणविद का निधन हो गया? तो 11 जून 2021 को प्रोफेसर राधा मोहन का निधन हो गया है। किनका? तो प्रोफेसर राधा मोहन का निधन हो गया है और वे एक जाने माने अर्थशास्त्री और पर्यावरणविद थे। नेक्स्ट है 11 जून 2021 को होम अप्लायंसेस ब्रांड कैडेस ने किसे अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया है? तो 11 जून 2021 को होम अप्लायंसेज ब्रांड कैडेस ने अभिनेता अर्जुन कपूर को अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया। किनको? तो अभिनेता अर्जुन कपूर को। नेक्स्ट नेक्स्ट है 11 जून 2021 को भारत को की किस स्टार पहलवान ने पोलैंड ओपन में तिरपन किलोग्राम में स्वर्ण पदक जीत हासिल किया है? तो 11 जून 2021 को भारत की स्टार पहलवान विनेश फोगाट ने पोलैंड ओपन में तिरपन किलोग्राम में स्वर्ण पदक हासिल किया है। नेक्स्ट है 11 जून 2021 के सूचना अनुसार भारत के जैविक कृषि उत्पादों के निर्यात में 2020 से 21 में कितने प्रतिशत की वृद्धि हुई है? तो 2020 से 21 में इक्यावन प्रतिशत की वृद्धि हुई। कितना? तो इक्यावन प्रतिशत की वृद्धि हुई है। नेक्स्ट है 11 जून 2021 को ग्लोबल लिव लिवेबिलिटी इंडेक्स 2021 में शीर्ष स्थान पर किसे रखा गया है? तो 11 जून 2021 को ग्लोबल लिवे लिबर्टी इंडेक्स 2021 में शीर्ष स्थान पर ऑकलैंड को, किसको? तो ऑकलैंड को रखा गया है। नेक्स्ट है 11 जून 2021 को यूके एशियन फिल्म फेस्टिवल 2021 के तेईसवें संस्करण में सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री का पुरस्कार किसने जीता है? तो तेईसवें संस्करण में सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री का पुरस्कार भारतीय अभिनेत्री तिलोत्तमा सोम ने, किसने? तो भारतीय अभिनेत्री तिलोत्तमा सोम ने जीता है। नेक्स्ट है, 11 जून 2021 को फेरारी ने अपनी कंपनी का नया सीईओ किसे नियुक्त किया है? तो 11 जून 2021 को फेरारी ने अपनी कंपनी का नया सीईओ बेनेडेटा बिग्ना को, किनको? तो बेनेडेटो बिग्ना को नियुक्त किया गया है। नेक्स्ट है, 11 जून 2021 के सूचना अनुसार किस देश की नेवी अपना पहला पूरी तरह से स्टील्थ तकनीक से लैस जहाज बना रहा है? तो यह रूस के द्वारा बनाया जा रहा है। किसके द्वारा? तो यह रूस के द्वारा बनाया जा रहा है, रूस के नेवी के द्वारा। नेक्स्ट है, 12 जून 2021 को कौन सा दिवस मनाया गया? तो 12 जून 2021 को विश्व बाल श्रम निषेध दिवस मनाया। कौन सा दिवस? तो विश्व बाल श्रम निषेध दिवस मनाया गया। नेक्स्ट है, 12 जून 2021 को वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन ने किस एंटी फंगल और एंटी वायरल दवाई को जीएसटी के दायरे से बाहर कर दिया है? तो 12 जून 2021 को वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन ने एंटी फंगल दवाई एम्फोटेरिसिन बी को तथा एंटीवायरल दवाई टोसिलिजुमैब को जीएसटी के दायरे से बाहर कर दिया है। नेक्स्ट है, 12 जून 2021 को भारतीय मूल की किस अमेरिकी पत्रकार को अंतर्राष्ट्रीय रिपोर्टिंग के लिए पुलित्जर पुरस्कार से नवाजा गया है? तो वो है मेघा राजगोपालन। कौन है? वो है मेघा राजगोपालन। नेक्स्ट है, 12 जून 2021 को विस्फोट प्रति प्रतिरोधी हेलमेट के लिए आईआईटी रुड़की को किस प्रोफेसर की एनएसजी पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? तो वो है प्रोफेसर शैलेंद्र गोविंद गणपुले। कौन है? तो वह है प्रोफेसर शैलेश गोविंद गणपुले। नेक्स्ट है, 12 जून 2021 को फोर्ब्स द्वारा विश्व के सर्वश्रेष्ठ बैंकों की सूची में 2021 में किसे नामित किया गया है? तो 12 जून 2021 को फोर्ब्स द्वारा विश्व के सर्वश्रेष्ठ बैंकों की सूची 2021 में डीबीएस बैंक को नामित किया है। कौन सा बैंक? तो डीबीएस बैंक को नामित किया गया। नेक्स्ट है, 13 जून 2021 को इजरायल के नए प्रधानमंत्री के रूप में किसने शपथ ली ग्रहण किया? तो 13 जून 2021 को इजरायल के नए प्रधानमंत्री के रूप में नफ्ताली बेनेट ने शपथ ग्रहण किया। किसने? तो नफ्ताली बेनेट ने। नेक्स्ट है, 13 जून 2021 को वर्ष के दूसरे ग्रैंड स्लैम फ्रेंच ओपन का पुरुष एकल खिताब किसने जीता? तो 13 जून 2021।
को वर्ष के दूसरे ग्रैंड स्लैम फ्रेंच ओपन का पुरुष एकल का खिताब नोवाक जोकोविच ने जीता। कौन? तो नोवाक जोकोविच ने जीता और ये सर्बिया के है। कौन से? तो ये सर्बिया देश के है। नेक्स्ट है, तेरह जून 2021 को किस पूर्व भारतीय ऑलराउंडर खिलाड़ी को अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट परिषद आईसीसी के हॉल ऑफ फेम में शामिल किया गया? तो वे है वीनू मांकड़। कौन है? तो वे है वीनू मांकड़। नेक्स्ट है, चौदह जून 2021 को कौन सा दिवस मनाया गया? तो चौदह जून 2021 को विश्व रक्तदाता दिवस मनाया। कौन सा दिवस? तो चौदह जून 2021 को विश्व रक्तदाता दिवस मनाया गया। नेक्स्ट है, चौदह जून 2021 को पुणे की किस कंपनी ने संक्रमण रोधी थ्री डी प्रिंटेड मास्क तैयार किया है? तो चौदह जून को पुणे की थ्रिंसर टेक्नोलॉजिस्ट इंडिया प्राइवेट लिमिटेड ने संक्रमण रोधी थ्री डी प्रिंटेड मास्क को तैयार किया है। नेक्स्ट है, चौदह जून 2021 को किस केंद्र शासित प्रदेश को स्वच्छ भारत मिशन के पहले चरण के तहत खुले में शौच से मुक्त घोषित किया गया है? तो चौदह जून 2021 को लद्दाख को स्वच्छ भारत मिशन के पहले चरण के तहत खुले में शौच से मुक्त घोषित किया है। किसको? तो लद्दाख को घोषित किया गया है। नेक्स्ट है, चौदह जून 2021 को कन्नड़ फिल्म के किस अभिनेता का बाइक से गिर जाने के कारण निधन हो गया? तो चौदह जून 2021 को कन्नड़ के फिल्म के अभिनेता संचारी विजय का बाइक से गिर जाने के कारण निधन हो गया। नेक्स्ट है, चौदह जून 2021 को भारत के प्रमुख शॉर्ट वीडियो ऐप मौज से जुड़ने वाले पहले भारतीय क्रिकेटर कौन बन गए हैं? तो चौदह जून 2021 को भारत के प्रमुख शॉर्ट वीडियो ऐप मौज से जुड़ने वाले पहले भारतीय क्रिकेटर ऋषभ पंत बन गए। कौन? तो ऋषभ पंत बन गए हैं। नेक्स्ट है, चौदह जून 2021 को बांग्लादेश तथा स्कॉटलैंड के किस खिलाड़ी को क्रमशः पुरुष और महिला वर्ग में मई महीने के लिए ICC player of the month चुना गया है? तो पुरुष में मुशफिकुर रहमान को चुना गया जो कि बांग्लादेश का है, और महिला वर्ग में कैथरीन बाइस को चुना गया है जो कि स्कॉटलैंड की है। नेक्स्ट है, चौदह जून 2021 को अक्टाड का महासचिव के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो चौदह जून 2021 को अक्टाड का महासचिव के रूप में रेबेका ग्रीनस्पैन को नियुक्त किया। किसको? तो रेबेका ग्रीनस्पैन को नियुक्त किया गया है जो कि कोस्टा रिका की है। नेक्स्ट है, चौदह अप्रैल 2021 को सूचना अनुसार मध्य प्रदेश कोविड नाइन्टीन महामारी पर लोगों में जागरूकता बढ़ाने के लिए किस अभियान को शुरू करने जा रही है? तो चौदह अप्रैल 2021 की सूचना अनुसार मध्य प्रदेश कोविड नाइन्टीन महामारी पर लोगों में जागरूकता बढ़ाने के लिए युवा शक्ति कोरोना मुक्ति अभियान को शुरू करने जा रही है। कौन सा अभियान? तो युवा शक्ति कोरोना मुक्ति अभियान। नेक्स्ट है, पंद्रह जून 2021 से दुनिया का पहला मास्क मुक्त देश कौन बन गया है? तो पंद्रह जून 2021 से दुनिया का पहला मास्क दे, मुक्त देश इजराइल बन गया। कौन? तो इजराइल बन गया है। नेक्स्ट है, 15 जून 2021 को किस दिवस के रूप में मनाया गया? तो 15 जून 2021 को विश्व बुजुर्ग दुर्व्यवहार जागरूकता दिवस के रूप में मनाया गया। नेक्स्ट है, 15 जून 2021 को पंद्रह हज़ार डॉलर का गेलफैंड चैलेंज चेस का खिताब जीतकर विश्व के दूसरे युवा ग्रैंड मास्टर कौन बन गए हैं? तो विश्व के दूसरे ग्रैंड मास्टर युवा बन गए हैं डीके गुकेश। कौन? तो डीके गुकेश बन गए हैं। नेक्स्ट है, 15 जून 2021 को वर्ल्ड गिविंग इंडेक्स 2021 में 114 देशों की सूची में भारत को किस स्थान पर रखा गया है? तो 15 जून 2021 को वर्ल्ड गिविंग इंडेक्स 2021 में 114 देशों की सूची में भारत को 114वें स्थान पर रखा गया। कौन सा स्थान? तो भारत को सबसे लास्ट में 114वें स्थान पर रखा गया है। नेक्स्ट है, 16 जून 2021 को आईसीसी द्वारा जारी पुरुष टेस्ट बल्लेबाजी रैंकिंग में पहले नंबर पर कौन है? तो 16 जून 2021 को आईसीसी द्वारा जारी पुरुष टेस्ट बल्लेबाजी रैंकिंग में पहले स्थान पर स्टीव स्मिथ है। कौन है? तो स्टीव स्मिथ है जो कि ऑस्ट्रेलिया के हैं। नेक्स्ट है, 16 जून 2021 को ई स्पोर्ट्स प्रीमियर लीग के ब्रांड एम्बेसडर किसे चुना गया है? तो 16 जून 2021 को ई स्पोर्ट्स प्रीमियर लीग के ब्रांड एम्बेसडर अभिनेता टाइगर श्रॉफ को चुना गया। किनको? तो अभिनेता टाइगर श्रॉफ को चुना गया। नेक्स्ट है, 16 जून 2021 के सूचना अनुसार दुनिया का तीसरी, तीसरा सबसे बड़ा हीरा कहाँ मिला है? तो 16 जून 2021 की सूचना अनुसार दुनिया का तीसरा सबसे बड़ा हीरा अफ्रीकी देश बोत्सवाना में मिला है। कहाँ? तो अफ्रीकी देश बोत्सवाना में मिला है। नेक्स्ट है, 17 जून 2021 को कौन सा दिवस मनाया गया? तो 17 जून 2021 को विश्व मरुस्थलीकरण और सूखा रोकथाम दिवस मनाया गया। नेक्स्ट है, 17 जून 2021 को पंजाब एकता पार्टी ने किस पार्टी के साथ विलय की घोषणा की है? तो 17 जून 2021 को पंजाब एकता पार्टी ने कांग्रेस पार्टी के साथ विलय करने की घोषणा की है। नेक्स्ट है, 17 जून 2021 को भारतीय मूल के किस व्यक्ति को माइक्रोसॉफ्ट का अध्यक्ष नियुक्त किया गया है? तो 17 जून 2021 को भारतीय मूल के सत्य नडेला को माइक्रोसॉफ्ट का नया अध्यक्ष नियुक्त किया गया है। नेक्स्ट है, 7 जून 2021 को चीन ने लॉन्ग मार्च टू एफ के जरिए किस मानवयुक्त अंतरिक्ष यान का प्रक्षेपण किया है? तो चीन ने शेनझोउ ट्वेल्व नाम की अंतरिक्ष यान का प्रक्षेपण किया है। नेक्स्ट है, 17 जून 2021 को दुनिया के सबसे ऊंचे शिखर माउंट एवरेस्ट पर फतह करने वाले कश्मीर के पहले नागरिक कौन बन गए हैं? तो 17 जून 2021 को दुनिया के सबसे ऊंचे शिखर माउंट एवरेस्ट पर फतह करने वाले कश्मीर के पहले नागरिक महफूज इलाही बन गए हैं। कौन? तो महफूज इलाही बन गए हैं।
नेक्स्ट 18 जून 2021 को भारतीय युद्धपोत त्रिकंद अदन की खाड़ी में किस नौसैनिक अभ्यास में पहली बार हिस्सा लिया? तो उसने इन यू नेव फोर नौसैनिक अभ्यास में पहली बार हिस्सा लिया। नेक्स्ट है 18 जून 2021 जाम्बिया के प्रथम राष्ट्रपति और संस्थापक का निधन हो गया, उनका नाम क्या था? तो उनका नाम के, केनेथ कोडा क्या था? तो उनका नाम केनेथ कोंडा था। नेक्स्ट है 18 जून 2021 को वैश्विक शांति सूचकांक 2021 में भारत कौन से स्थान पर है? तो 18 जून 2021 को वैश्विक शांति सूचकांक 2021 में भारत 135वें स्थान पर है। कौन कितना स्थान? तो भारत 135वें स्थान पर है। नेक्स्ट है 18 जून 2021 को किस भारतीय समकालीन कलाकार को नॉर्वे आर्ट्स मुंडी पुरस्कार से नवाजा गया है? तो 18 जून 2021 को प्रभाकर पाचपुते को समकालीन कलाकार को नॉर्वे नीवे आर्टिस्ट मुंडी पुरस्कार से नवाजा गया है। नेक्स्ट है 18 जून 2021 को फ्लाइंग सिख के नाम से मशहूर किस महान धावक का कोविड के कारण निधन हो गया? तो 18 जून 2021 को फ्लाइंग सिख के नाम से मशहूर मिल्खा सिंह का निधन हुआ। किनका? तो मिल्खा सिंह का निधन हो गया है। नेक्स्ट 19 जून 2021 की सूचना अनुसार पर्यावरण क्षेत्र में सहयोग बढ़ाने के लिए भारत और किस देश ने समझौते पर हस्ताक्षरित किए? तो 19 जून 2021 की सूचना अनुसार पर्यावरण क्षेत्र में सहयोग बढ़ाने के लिए भारत और भूटान ने समझौते पर हस्ताक्षरित किए। किसने? भारत और भूटान ने। नेक्स्ट है 19 जून 2021 की मुख्यमंत्री युवा उद्यमी योजना तथा मुख्यमंत्री महिला उद्यमी योजना के नाम से दो महत्वाकांक्षी योजनाएं किस राज्य की है? तो ये दोनों महत्वाकांक्षी योजनाएं बिहार राज्य की है। कौन सी राज्य? तो बिहार राज्य की है। नेक्स्ट है 20 जून 2021 को कौन सा दिवस मनाया गया? तो 20 जून 2021 को विश्व शरणार्थी दिवस मनाया गया। कौन सा दिवस? विश्व शरणार्थी दिवस। नेक्स्ट है 20 जून 2021 को उड़ीसा सरकार ने अनाथ बच्चों के लिए वित्तीय सहयोग के लिए किस योजना की घोषणा की? तो 20 जून 2021 को उड़ीसा सरकार ने अनाथ बच्चों के लिए वित्तीय सहयोग के लिए आशीर्वाद योजना की घोषणा की। कौन सी योजना? तो आशीर्वाद योजना की घोषणा की। नेक्स्ट 21 जून 2021 को किस विषय के साथ अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस मनाया गया? तो 21 जून 2021 को योग फॉर वेल बीइंग के विषय के साथ अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस मनाया गया। नेक्स्ट 21 जून 2021 को प्रधानमंत्री स्टीफन लोफवेन के खिलाफ अविश्वास मत पारित कर दिया। वे किस देश के प्रधानमंत्री? तो वे स्वीडन के प्रधानमंत्री है। कौन? कहाँ के? तो स्वीडन के प्रधानमंत्री है। नेक्स्ट है 21 जून 2021 को अमेरिका में किस समुद्री तूफान ने भारी तबाही मचाई? तो 21 जून 2021 को अमेरिका के क्लाउड क्लाउडेट तूफान ने भारी तबाही मचाई। कौन सी तूफान? तो क्लाउडेट तूफान ने। नेक्स्ट है 21 जून 2021 को 2021 फ्रेंच ग्रैंड प्रिक्स का खिताब किसने जीता? तो 21 जून 2021 को 2021 फ्रेंच ग्रैंड प्रिक्स का खिताब रेड बुल के मैक्स वेस्टेपन ने जीता। किसने? तो रेड बुल के मैक्स वेस्टेपन ने। नेक्स्ट इक्कीस जून 2021 को जम्मू कश्मीर की किस महिला को भारतीय वायुसेना में महिला फाइटर बनने का गौरव प्राप्त हुआ है? तो 21 जून 2021 को जम्मू कश्मीर की महिला माविया सुदन को, किनको? तो माविया सुदन को भारतीय वायुसेना में महिला फाइटर बनने का गौरव प्राप्त हुआ है। नेक्स्ट है 22 जून 2021 को टोक्यो ओलंपिक के लिए भारतीय पुरुष हॉकी टीम का कप्तान किसे नियुक्त किया गया? तो 22 जून 2021 को टोक्यो ओलंपिक के लिए भारतीय पुरुष हॉकी टीम का कप्तान मनप्रीत सिंह को नियुक्त किया गया है। किसको? तो मनप्रीत सिंह को नियुक्त किया गया है। नेक्स्ट है 22 जून 2021 से उत्तर प्रदेश के नोएडा में स्थापित शूटिंग रेंज को अब किस प्रख्यात निशानेबाज के नाम से जाना जाएगा? तो उसको अब चंदो तोमर के नाम से जाना जाएगा। कौन सा नाम? तो उनको चंदो तोमर के नाम से जाना जाएगा। नेक्स्ट है 22 जून 2021 को अरुणाचल प्रदेश की किस महिला को अंतर्राष्ट्रीय मुक्केबाजी संघ की कोच समिति का सदस्य नियुक्त किया गया है? तो डॉक्टर तंडांग मीनू को अंतर्राष्ट्रीय मुक्केबाजी संघ का कोच समिति का सदस्य नियुक्त किया गया है। नेक्स्ट है 22 जून 2021 को यूरोपीय पुरस्कार आविष्कार 2021 से किसे सम्मानित किया गया है? तो 22 जून 2021 को यूरोपीय पुरस्कार आविष्कार 2021 से सुमिता मिश्रा मित्रा को संपादित किया गया। किनको? तो सुमि सुमिता मित्रा को सम्मानित किया गया है। नेक्स्ट है 22 जून 2021 के सूचना अनुसार ओलंपिक में हिस्सा लेने वाले पहले ट्रांस एथलीट कौन होंगे? तो 22 जून 2021 की सूचना अनुसार ओलंपिक में हिस्सा लेने वाले पहले trans athlete weight lifter Laurel Hubbard होंगे। कौन? तो weight lifter Laurel Hubbard. Next है 22 जून 2021 को कौन सा राज्य मगरमच्छों की तीन प्रजातियों वाला भारत का एकमात्र राज्य बन गया है? तो वह है उड़ीसा। कौन है? तो वह है उड़ीसा राज्य। नेक्स्ट है तेईस जून 2021 को कौन सा दिवस मनाया गया? तो तेईस जून 2021 को अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक दिवस मनाया गया। नेक्स्ट है तेईस जून 2021 को राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने संविधान के अनुच्छेद 224 के उपबंध वन के तहत प्रदत्त अधिकारियों का इस्तेमाल करते हुए बॉम्बे तथा केरल उच्च न्यायालय में कितने अतिरिक्त न्यायाधीश नियुक्त किए हैं? तो उन्होंने मुंबई में चार और केरल में एक अतिरिक्त न्यायाधीश नियुक्त किए हैं। नेक्स्ट है तेईस जून 2021 का पहला आईसीसी विश्व चैंपियन टेस्ट चैंपियन 2021 का खिताब किस देश ने हासिल किया? तो तेईस जून 2021 का पहला आईसीसी विश्व टेस्ट चैंपियनशिप 2021 का खिताब न्यूजीलैंड ने हासिल किया। किसने? तो न्यूजीलैंड ने हासिल किया। नेक्स्ट है तेईस जून 2021 को जमैका की किस महिला धाविका ने 100 मीटर विश्व रिकॉर्ड धारक फ्लोरेस ग्रिफिथ जॉन जॉनियर के बाद अब तक की दूसरी सबसे तेज महिला शासक बन गई? तो वो है सैली एन फ्रेजर प्राइस। कौन है? तो वह है Shelly Ann Fraser Pryce. Next है 24 जून 2021 को दिल्ली खेल विश्वविद्यालय का पहला कुलपति किसे नियुक्त किया गया है? तो 24 जून 2021 को दिल्ली खेल विश्वविद्यालय का पहला कुलपति कर्णम मल्लेश्वरी को नियुक्त किया है। किनको? तो कर्णम मल्लेश्वरी को नियुक्त किया गया है। नेक्स्ट है 24 जून 2021 को टोक्यो ग्रीष्मकालीन ओलंपिक खेलों के लिए भारत का आधिकारिक गीत लक्ष्य तेरा सामने है को किसने गाया गाया है? तो इसको मोहित चौहान ने गाया। किसने? तो मोहित चौहान ने गाया है। नेक्स्ट है 24 जून 2021 को जीनोम सीक्वेंसिंग सुविधा विकसित करने वाला देश का पहला राज्य कौन बन गया? तो देश का पहला राज्य राजस्थान बन गया। कौन? राजस्थान बन गया है। नेक्स्ट 24 जून 2021 को कोचीन अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे को किस पुरस्कार से नवाजा गया? तो 24 जून 2021 को कोचीन अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे को रोल ऑफ एक्सीलेंस पुरस्कार से नवाजा गया। कौन सा पुरस्कार? तो रोल ऑफ एक्सीलेंस पुरस्कार से नवाजा गया है। नेक्स्ट है 25 जून 2021 को कौन सा दिवस मनाया गया? तो 25 जून 2021 को नाविक विश्व एवं विटिलिगो दिवस मनाया। कौन सा दिवस? तो नाविक दिवस और विटिलिगो दिवस मनाया गया। नेक्स्ट है 25 जून 2021 को तीन करोड़ से अधिक लोगों का टीकाकरण करने वाला देश का पहला राज्य कौन बन गया है? तो 25 जून 2021 को तीन करोड़ से अधिक लोगों का टीकाकरण करने वाला देश का पहला राज्य महाराष्ट्र बन गया। कौन? तो महाराष्ट्र बन गया है। नेक्स्ट है 25 जून 2021 को किन दो शहरों को संयुक्त रूप से स्मार्ट सिटी पुरस्कार से सम्मानित किया गया? तो 25 जून 2021 को मध्य प्रदेश के इंदौर तथा गुजरात के सूरत को संयुक्त रूप से स्मार्ट सिटी पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। नेक्स्ट है 24 जून 2021 को डीआरडीओ ने उड़ीसा के बालासोर के चांदीपुर में एक एकीकृत परीक्षण रेंज से किस सबसोनिक क्रूज मिसाइल का सफल परीक्षण किया है? तो उन्होंने निर्भय मिसाइल का सफल परीक्षण किया। कौन सा क्रूज मिसाइल? तो निर्भय है। नेक्स्ट 26 जून 2021 को कौन सा दिवस मनाया गया? तो 26 जून 2021 को अंतर्राष्ट्रीय नशा विरोधी दिवस मनाया गया। कौन सा दिवस? तो अंतर्राष्ट्रीय नशा विरोधी दिवस मनाया गया। नेक्स्ट है 27 जून 2021 को सूचना अनुसार विदेशी कामगारों के लिए दुनिया का सबसे महंगा शहर किसे घोषित किया गया है? तो 27 जून 2021 की सूचना अनुसार विदेशी कामगारों के लिए दुनिया का सबसे महंगा शहर अगसबावत को किसको? तो अश्गाबात को नियुक्त किया गया, घोषित किया गया किसको? तो अश्गाबात को घोषित किया गया है, जो कि तुर्कमेनिस्तान में है। नेक्स्ट है 27 जून 2021 को रेबीज से मुक्त होने वाला देश का पहला व्यक्ति कौन बन गया? तो 27 जून 2021 को रेबीज से मुक्त होने वाला देश का पहला व्यक्ति पहला राज्य गोवा बन गया। कौन? तो पहला राज्य गोवा बन गया है। नेक्स्ट है 27 जून 2021 को स्वीडन के किस प्रधानमंत्री ने विश्वास मत हासिल करने में विलंब होने के कारण त्याग पत्र दे दिया? तो 27 जून 2021 को स्वीडन के प्रधानमंत्री स्टीफन लोफवेन ने, किसने? तो स्टीफन लोफवेन ने विश्वास मत हासिल करने में विफल रहने के कारण त्याग पत्र दे दिया। नेक्स्ट सत्ताईस जून 2021 को भारतीय तीरंदाज अतुल दास और दीपिका कुमारी ने पेरिस तीरंदाजी विश्व कप चरण तीन में मिश्रित युग्म स्पर्धा में कौन सा पदक जीतकर इतिहास रचा? तो उन्होंने स्वर्ण पदक जीतकर इतिहास रचा है। कौन सा पदक? तो स्वर्ण पदक। नेक्स्ट है 28 जून 2021 के सूचना अनुसार विश्व के सर्वश्रेष्ठ सौ मेडिकल कॉलेजों में पारित में भारत के कितने मेडिकल कॉलेजों को शामिल किया गया? तो भारत के मात्र छः मेडिकल कॉलेजों को शामिल किया गया है। नेक्स्ट है 28 जून 2021 को डीआरडीओ ने नई पीढ़ी की किस बैलिस्टिक मिसाइल का सफलतापूर्वक परीक्षण किया? तो 28 जून 2021 को डीआरडीओ ने नई पीढ़ी की बैलिस्टिक मिसाइल अग्नि टू का सफलतापूर्वक परीक्षण किया है। नेक्स्ट है उनतीस जून 2021 को कौन सा दिवस मनाया गया? तो उनतीस जून 2021 को सांख्यिकी दिवस मनाया। कौन सा दिवस? तो सांख्यिकी दिवस मनाया गया। नेक्स्ट है उनतीस जून 2021 को उच्चतम न्यायालय ने सभी राज्यों एवं केंद्र शासित प्रदेशों को कब तक one nation one ration card योजना लागू करने का निर्देश दिया है? तो उन्होंने 31 जुलाई तक one nation one ration card योजना को लागू करने का निर्देश दिया है। नेक्स्ट है उनतीस जून 2021 को किस देश ने यूरो कप के लगातार मैचों में पाँच गोल करने वाली पहली टीम होने का नया यूरो रिकॉर्ड बनाया है? तो वो है स्पेन। कौन है? स्पेन। नेक्स्ट है उनतीस जून 2021 को पटियाला में राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय एथलीट एथलेटिक्स प्रतियोगिता में किसने गोला फेंक स्पर्धा का स्वर्ण पदक हासिल किया है? तो वो है तजिंदरपाल सिंह तूर। कौन है? तो वह है तजिंदरपाल सिंह तूर। नेक्स्ट है सत्ताईस जून 2021 को जापान का फुकुओका ग्रैंड पुरस्कार से किससे सम्मानित किया गया? तो उनतीस जून 2021 को जापान का फुकुओका ग्रैंड पुरस्कार से पत्रकार पी साईनाथ को, कौन? तो पत्रकार पी साईनाथ को सम्मानित किया गया। नेक्स्ट है उनतीस जून 2021 को किन दो देशों के बीच बाख में संयुक्त सैन्य अभ्यास मुस्तफ़ा केमल अतातुर्क 2021 शुरू हो गया? तो वह है तुर्की और अजरबैजान। कौन है? तो वह तुर्की और अजरबैजान।
नेक्स्ट है, उनतीस जून दो हज़ार इक्कीस को राष्ट्रीय सांख्यिकी आयोग के किस पूर्व अध्यक्ष को प्रोफेसर पीसी महालनोबिस राष्ट्रीय लाइफ टाइम अचीवमेंट पुरस्कार प्रदान किया गया है? तो वो है डॉक्टर आर बी बर्मन। कौन है? वो है doctor R B Burman. Next है, तीस जून दो हज़ार इक्कीस को कौन सा दिवस मनाया गया? तो तीस जून दो हज़ार इक्कीस को अंतर्राष्ट्रीय संसदीय दिवस और अंतर्राष्ट्रीय क्षुद्र ग्रह दिवस मनाया गया। नेक्स्ट है, तीस जून दो हज़ार इक्कीस को आईएसएसएफ विश्व कप शूटिंग में किस भारतीय निशानाबाज ने स्वर्ण पदक जीता? तो भारतीय निशानाबाज राही सरनोबत ने स्वर्ण पदक जीता। कौन? तो राही सरनोबत ने स्वर्ण पदक जीता। नेक्स्ट है, तीस जून दो हज़ार इक्कीस को क्रिकेट के सभी प्रारूप में डेब्यू करने वाली सबसे युवा खिलाड़ी कौन बन गई? तो सबसे युवा खिलाड़ी शेफाली वर्मा बन गई है। कौन? तो शेफाली वर्मा। नेक्स्ट है, तीस जून दो हज़ार इक्कीस के सूचना अनुसार कौन सी अंतरिक्ष एजेंसी दिव्यांग अंतरिक्ष यात्री को नियुक्त करेगी? तो वह है यूरोपीय अंतरिक्ष एजेंसी। कौन है? तो वह यूरोपीय अंतरिक्ष एजेंसी। नेक्स्ट है, तीस जून दो हज़ार इक्कीस के सूचना अनुसार डोप टेस्ट में फेल होने के कारण प्रतिबंध पाने वा, वाली पहली महिला क्रिकेटर कौन बन गई है? तो तीस जून दो हज़ार इक्कीस के सूचना अनुसार डोप टेस्ट में फेल होने के कारण प्रतिबंध पाने वाली पहली महिला क्रिकेटर अंशुला राव बन गई। कौन? तो पहली महिला क्रिकेटर अंशुला राव बन गई है। अगर यह वीडियो आपको अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक और शेयर करें, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। ये करंट अफेयर का वीडियो आपके आने वाले जितने भी एग्जाम है सारे के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। ये वीडियो आप ज़रूर से देखिएगा और अपने फ्रेंड के साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा। Thank you.